हलो इट्रेंस मैं आप लोग के इस वीडियो में गड़ी सब्जेक के बहुत ही महतोपूर प्रशन बताने वाला हूँ पिछले बार भी मैंने आप लोगों को बताया था और वहां से भी प्रशन देखने को मिला था इस बार भी वैसा ही होगा यहां से प्रशन आपको देखने को मिलेगा ठीक है तो चलो मैं आप लोगों को प्रशनों को बता देता हूँ तो देखो पहला प्रशन क्या है पहला प्रशन है एक घात वाले बहुपत को कहते हैं, एक घात वाले को रेखी कहते हैं, दो घात अगर उसमें हैं, तो दी घात बोलते हैं, और तीन घात हो तो त्री घात बोलते हैं, आगे देखो, दूसरा प्रसें समीकरन, x-2y बराबर 4 का एक खल है, तो यहाँ पे जो y है न, इसके मान को 0 कर दो तो क्या होगा एक से 4 आ जाएगा वा इक मान 0 चीरो तो 4-0 यहाँ पर दिया हुगय है 2-4 और यहां से 3 दिया है तो सबसे क्या पूछा है सब से छोठा तो 20 और 2X तो कितना हो जाएगा 2 दूनी 40 तो 40 इंहां पर उत्तर आजाएगा. समान अकार येवम. समान अकृति वाले सरवांसम उता है. इसके बाद देखो यहां पे कुछ रिख्तिस्थान दिया हुआ है तो रिख्तिस्थान में क्या पूछा है भई गुदान पूछा है na x गुएगग़ तो इसके साथ क्या है कुछ नहीं हुआ है मतलब 1 का गुडा है तो यहां पर माइनस लग्त माइनस 1 हो जाएगा इसमें क्या पूछा है भई एक सा बराबर 1 रख के हल करोगे तो y कितना होगा तो y का मानब यहां पर प्राप्त हो जाएगा यह तो एक रगदी ए नगी यह नर्य का मानब हो जाएगा ہाए का नहीं केद्ट यहाँ धोड़ा सा गल्डी हुआ है यहाँ पे यहाँ finished 5 होगा तो क्योंकि यह क्योंड यह ultram 2 अर्य नहींका क्या करेंके इसको इस साइड ले जाएंगे तो घड जाएगा ना इसका मानेक रखेंगे तो तो ये चार हो जाएगा चार में दो ठीक है दो सही है सरल रेखा का वह भाव जिसका एक बिंदू हो क्या कहता है किरन कहलाता है समकोर्ट रिभूज की सबसे बड़ी भुजाय करन होती है दो रीथ सदेव सम्रूफ होते हैं आकड़ो दो यह सब दिया हुआ है इसका बहुलग जो सबसे ज्यादा बार आ रहा है तीन इसका बहुलग होगा ठीक बहुलग निकालना जानते हो ना इसके बाद देखो सहीं जोड़ी मिलाओ दिया है तो यहां पे आठ माइनस वान पान इसके मैं डायneट आपकू उत्तर दिखा देता हूं यहां पर दो पर यहां पर साइक का उत्तर देख लो टाहीं देख यहां पर अलगा हुआ है किया है किस चतुर ठांस हटांस में होगा और दो चरो वाले Lरार रेखीक संहिकर यह थे ठीक है ये एक दो X और Y है दो चल है ठीक है दो भीन बिंदूओं के बीच कितनी सरल लिखा है खिची जा सकती है तो एक ही खिची जा सकती है त्रिबुज के तीनों अंता कोड़ों का योग एक्सासियंस होता है किसी त्रिबुज की परिमाप का योग को क्या कहते है मतलब त्रिबुज के बुजाओं का योग को क्या कहते है परिमाप बोलते हैं और इसमें अंतर कितना है घटाओगे तो 20 का अंतर होगा ठीक है, चलो, आगे देखते है सत्य, सत्य गूंड देख लेते है सत्य, सत्य में देखो X बराबर 0 थे X अक्षपद समिकन ये गलत है असत्य है क्यों, क्योंकि ये Y अक्षपए होगा, अगर X un zero होगा तो मतलब Y कमान कोई भी condition में zero नहीं होगा तो इसलिए यह क्या है कथन असथ्ये के बाद समीकन 2y बराबर 3 का एक हल एक होगा Saysdained अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ, अभी जो मैंने बताया है, उसमें से आपको कम प्रस्न देखने को मिल सकते हैं, लेकिन अधितर जो प्रस्न आपको एक जाम में देखने को मिलेगा ज्यादा तर, वो है 2-3-4 नंबर के प्रस्न, तो देखो, 2-3-4 नंबर के प्रस्न मैं फटाफट दिखा देता हूँ, ठीक है, इसको प्रैक्टिस कर लेना, जैसा भी जो भी करना चाहते हो, जैसा रटना चाहो, ठीक है, देखो, ये प्रस्न है, इसके बाद इसमें अथवा प्रस्न ये दिया हुआ है, फिर ये वाला प्रस्न है, ये इसका अथवा प्रस्न है, ठीक और इसके बाद आठवा प्रशन है यह अत्वा है और आठवा के बाद आठवा के बाद नवा और यह इसका अत्वा प्रशन है मैं फटा फट दिखा रहा हूं बोलूंगा तो समय ज्यादा लगए इसलिए एक बार देख लेना ठीक है दसवा प्रशन ग्यारवा बारवा ये 11 और इसका अथवा प्रशन फिर ये 12 प्रशन थोड़ा सा समय भी मिल रहा है इसको देखने के लिए ये 12 का अथवा है फिर यहाँ पे 13 प्रशन देखो 13 का अथवा है 14 प्रशन है 14 का अथवा प्रशन है इसका जो कुछ हिस्सा है वो यहाँ पे इस तरह से है ठीक है बहुत सरलशल प्रस्न है और ये रहा पंदरवा प्रश्न और ये रहा इसका अत्वा प्रश्न और इसके बाद यह रहा 16 प्रश्णा, 16 का अत्वा प्रश्णा, 17 है, 18 प्रश्णा है, ठीक है, और इसके बाद 19 देखो, 20 देख लो, और यह 21 और 22 प्रश्णा और यह रहा इसका 23 प्रश्ण ठीक है 23 दक होगा इसके बाद सेट बी वाले में देख लेते हैं इसमें जो एक एक नंबर के प्रस्ण उसको नहीं देखेंगे वो नहीं आता है अधिकतर जो प्रस्ण आ रहा है वो है दो नंबर के प्रस्ण ना तो दो नंबर के प्रस्ण आप देख लो practice करना बिल्कुल गरणटी ऐसे ही प्रश्ण आपको देखने को मिलेगा आठवा तक के देख लो आठवा का अथवा प्रश्ण यह रहा फिर यहां पे नूवा प्रश्ण है नौवा गत्वा है दसवा दश्वा गत्वा है ग्यारवा प्रश्ण है जिखाता हूँ मै अब आपको यह रहा ग्यारवा कत्वा प्रश्ण ठीक है इसके बाद है बारवा है बारवा कत्वा प्रश्ण है तेरवा प्रश्ण तेरवा कत्वा चौद्वा प्रश्ण चौद्वा का अत्वा भी हो गया ठीक है एक प्रश्ण और है यहां पर पंद्रवा प्रश्ण ठीक ह और यह दिखाता हूं इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं कि कि यह प्रेश्वा प्रष्ण और तेईस्वा प्रष्ण तो नेजरों कर सकते हैं कि यह पर इचल में प्रष्णम करे सकते हैं तो बिल्कुल परिच्छा ध्यन का प्रश्ण है, तो परिच्छा ध्यन से प्रश्ण आ रहे हैं, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, जिन के पास है वो परिच्छा ध्यन से देख लेना, ठीक है, इसके बाद यह 8, 9, 10 प्रश्ण है, 11, 12 और 13 प्रश्ण हो गया, ठीक है, कर लेना प्रथ न रहे हैं यहां से इसलिए आप लोगों को बताया जा रहा है है औठ यहां पे पन्रो प्रसें सोलवा प्रसें तोलवा का अथवा देख लेते हैं यह रहा ठीक है इसके बाद 17 अथ सतरो प्र Сब्रस प्र गया आप आगे देखो 22 वा और अत्वा हो गया फिर ये 23 वा प्रश्न और इसका अत्वा प्रश्न और कुछ प्रश्न हो रहे हैं इनको भी मैं दे देता हूं बस प्रेक्टिस कर ले ना इन प्रश्नों को चप्रश्न बहुत सरलब अनुदुश्य के बार बताने हैं बहुत सरल प्रश्न होता है और ये दस्वा प्रश्न ऑसने तो इतना असान प्रश्न अगर इज्चाम में और मुझे लगता है कि अब आप लोग इसे बना लोगे ठीक है इसके बाद देखो ये 11 है 12 है ठीक 13 प्रश्ण देखो 13 का अथ्वा 13 पंद्रवा प्रश्ण और ये रहा इसका अथ्वा और ये 17 दक्य हो गया ना ठीक है अठार्वा देखते हैं अठार्वा प्रश्ण उनिस्वा प्रश्ण विस्वा उसका अथ्वा प्रश्ण है अब विस्वा देखो ये रहा विस्वा प्रश्ण और इसका अथ्वा प्रश्ण हम देखो ये एक चार्ट दिया हुआ ठीक है क्या बताना है इसमें यहां पर देख सकते हो ठीक आगे बहुत ही मातुपूर प्रश्न है